और अब बात बदलते बिहार की। सीएम नीतीश कुमार का सपना रहा है कि देश की हर थाली में कम से कम बिहार का एक व्यंजन जरूर हो। अब राज्य सरकार इस मुहिम को एक कदम और आगे ले जाने की तैयारी कर रही है। अब देश ही नहीं विदेशों की थाली में भी बिहार के फल और सब्जियों को पहुंचाने की तैयारी चल रही है। देखिए ब्रांड बिहार की खास रिपोर्ट।
बिहार के खेतों में उगी ये सब्जियां अब विदेश में अपनी पहचान बनाएंगी। जी हां, कुवैत सरकार के वेजिटेबल फ्रूट इंपोर्टर फेडरेशन की ओर से राज्य सरकार को सब्जियां एक्सपोर्ट करने का प्रस्ताव आया है, जिसे बिहार सरकार ने स्वीकार कर लिया है। दरअसल बिहार में 943 लाख हेक्टेयर में सब्जियों की खेती होती है और बिहार पूरे देश में सब्जियों के उत्पादन के मामले में तीसरे नंबर पर है। ऐसे में राज्य सरकार ने सब्जियों के निर्यात का फैसला लिया है।
किसानों के लिए एक अच्छी खबर जाकर के, जो बिहार में किसान सब्जी का खेती करते हैं जाकर के, और अभी राज्य सरकार ने ऑर्गेनिक खेती को प्रोत्साहित करने का निर्णय लिया जाकर के, अभी 2000 एकड़ में पटना से भागलपुर जैविक कॉरिडोर भी बनाया गया है, उसमें यह काम शुरू हो गया है। अप्रैल तक बाजार में ऑर्गेनिक सब्जी भी आ जाएगा। और मुझे बताते प्रसन्नता हो रही है कि vegetable and fruit importers federation जाकर के और यह Government ऑफ कुवैत, और वहाँ से हम लोग को पत्र आया जाकर के डॉक्टर अरशद मोहसिन जाकर के कि बिहार का सब्जी कुवैत आए जाकर के।
बिहार सरकार अपनी इस मुहिम को सफल 7 निश्चय योजना के जरिए पूरा करेगी। योजना के लिए राज्य सरकार ने कुल 49,800 करोड़ रुपए की व्यवस्था की है, जिसमें सरकार एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज जैसे उद्यम के विशेष प्रशिक्षण के लिए 500 करोड़ रुपए खर्च करेगी। इतना ही नहीं, बिहार के आम, लीची, केला और उससे जुड़े उत्पादों को श्रीलंका के लोगों तक पहुंचाने की तैयारी भी चल रही है। फलों के अलावा हैंडलूम, हैंडीक्राफ्ट, रेशम, तरस, मधुबनी पेंटिंग को भी श्रीलंका में जगह दिलाने की योजना है।
ये प्रोजेक्ट जो है ये मखाना का, ये 2006 में यहाँ शुरू हुआ था और पिछले 11 साल में इसमें दो महत्वपूर्ण उपलब्धि रही है। पहला ये रहा है कि जिस किसान को 75 रुपये किलो मिलता था, आज उस किसान को 450 रुपये किलो मिल रहा है मखाना, जो कंपनी खरीदती है। और दूसरी उपलब्धि रही है कि मखाना आज एक हेल्थ Food के रूप में ना सिर्फ देश में जबकि विदेश और विदेश में भी, जैसे कि यूएसए की मार्केट में, यूरोपियन यूनियन के मार्केट में, यूके के मार्केट में, हांगकांग की मार्केट में अपना स्थान बना लिया है। और वहाँ काफ़ी इंपोर्ट हो रहे हैं, वहाँ के लोग काफ़ी इसको इंपोर्ट कर रहे हैं और वहाँ के लोग इसको एज हेल्थ Food के रूप में, धीरे धीरे स्नैक Food के रूप में, और यूएस की मार्केट में ये जैसे पॉपकॉर्न डिफरेंट फ्लेवर में आता है, उसी तरह यूएस की मार्केट में ये डिफरेंट फ्लेवर में मखाना भी वहाँ बिकने लगा है।
Bihar chamber of commerce का एक विशेष प्रतिनिधिमंडल इस Muheem को सफल बनाने के मकसद से इन दिनों श्रीलंका दौरे पर है। ऐसे में अब वो दिन दूर नहीं जब ब्रांड बिहार की चर्चा विदेशों में होगी। Ashutosh Chandra, Zee Media.